gs paper 3 देखने में थोड़ा लेंदी ज़रूर है, लेकिन प्रश्नों को घुमाया नहीं गया है। इसमें प्रश्नों को टू द पॉइंट पूछ लिया गया है तथा इस पेपर में अनकन्वेंशनल क्वेश्चंस भी देखने को नहीं मिला है, जैसा कि इसके पिछले सालों में कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल जाते थे। एग्जाम्पल के तौर पर नाइन्टीज़ के दशक के नोबेल पुरस्कार पूछ लिए गए थे और उससे भी पहले पाँच साल पुराना एक करंट अफेयर जिसमें चौदहवां वित्त आयोग के बारे में पूछ लिया गया था। और इसीलिए पेपर जो है डिफ़िकल्ट नहीं है और इससे अभ्यर्थी अधिक से अधिक मार्क्स इस पेपर में ग्रोस कर पाएंगे। जनरली यह देखा गया है कि इकोनॉमी में मार्क्स जिनके आते हैं बहुत ही अच्छे आते हैं और जिनके नहीं आते हैं उनके 40-50 नंबर भी आ जाते हैं। तो ऐसे में इकोनॉमी पर बहुत ही ध्यान देने वाली बात होती है, क्योंकि यह एक गेम प्लेयर के रूप में काम करता है और इससे गेम चेंज भी हो जाता है, क्योंकि अगर अच्छे मार्क्स इस पेपर में नहीं आए तो मेरिट लिस्ट में फिर आना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। gs paper 3 में जनरली इकोनॉमी का सेक्शन काफ़ी अधिक होता है। हमेशा यह ट्रेंड रहा है कि लगभग 10 क्वेश्चंस तक इस सब्जेक्ट से दिए जाते हैं और उसके बाद साइंस एंड टेक के क्वेश्चंस तथा इंटरनल सिक्योरिटी के क्वेश्चंस भी इसमें शामिल किए जाते हैं और कुल मिला के 20 क्वेश्चंस इसमें बन जाते हैं। चलिए अब प्रश्नों को शुरू करें। पहला प्रश्न, जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र विशेषकर एमएसएमई की बढ़ी हुई हिस्सेदारी तेज आर्थिक समृद्धि के लिए आवश्यक है, इस संबंध में सरकार की वर्तमान नीतियों पर टिप्पणी करें। तो इसमें दो प्रश्न हैं। पहला कि आपको यह दिखाना है कि विनिर्माण क्षेत्र में एमएसएमई को बढ़ाने से भारत के जीडीपी में आर्थिक समृद्धि होगी, पहला प्रश्न यह हो गया। और दूसरा यह कि वर्तमान में सरकार कौन सी नीतियाँ अपनाई हुई हैं एमएसएमई को बढ़ाने के लिए। तो आप इस प्रश्न को उत्तर देते समय चीन के विनिर्माण में एमएसएमई के महत्व के साथ उसको जोड़ते हुए उन सारे तत्वों को आप यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। और उसके साथ बहुत सारे जो जनरल तत्व है, जैसे कि अगर एमएसएमई यह कार्य करती है, उनका विनिर्माण क्षेत्र में हिस्सेदारी बढ़ता है, तो डेफिनेटली वे भारत के विभिन्न क्षेत्रों में फैलेंगे, डिसेंट्रलाइजेशन होगा तो इससे विनिर्माण में वृद्धि होगी। और दूसरा एमएसएमई जो है भारत के लगभग 50% तक निर्यात में हिस्सेदारी रखते हैं, तो अगर इनकी हिस्सेदारी बढ़ती तो एक्सपोर्ट भी और बढ़ेगा, तो डॉलर की प्राप्ति अधिक होगी, तो फिर जीडीपी में इंक्रीज तो होगा ही। और अभी जनरली जीडीपी में लगभग 30% जो है एमएसएमई का योगदान है ही। और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में बात करें तो 45% तक एमएसएमई का योगदान है।
उसके साथ ही एक साइकिल के रूप में आप दिखा सकते हैं कि जब एम एस एम ईज किसी तरह से इन्वेस्ट करते हैं और विनिर्माण होता है तो उनके पास पूंजी आएगी, और पूंजी आएगी तो वे बहुत सारे और कार्यों में वह इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि वह पूंजी डिसेंट्रलाइज हो गया। एम एस एम ईज भारत में जो है ग्यारह करोड़ लोगों को रोजगार भी दे रही है। इसका मतलब है कि लोगों को परचेजिंग पावर बढ़ा देगी और लोग अब अधिक उपभोग कर पाएंगे, तो इससे एक साइकिल बन जाएगा। एक तरफ उत्पादन हो रहा है और दूसरी तरफ लोगों के जेब में पैसा पैसा भी डाल रही है ये एक रोजगार के रूप में, तो एक साइकिल बनेगा और इससे एक जो है लगातार इस क्षेत्र में वृद्धि होगी। अब इस प्रश्न के दूसरे भाग में आते हैं, नीतियों की बात करें तो बहुत सारी नीतियां सरकार ने चलाई हुई है। एक रैंप चलाया हुआ है, अस्पायर चलाया हुआ है, जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट की बात अभी की जा रही है। तो इन सब नीतियों के अलावे अभी रिसेंटली कई तरह के इंटरप्रीनियोरशिप करवाए जा रहे हैं, स्किल डेवलपमेंट करवाए जा रहे हैं तथा एम एस एम ई ऋण भी जो है प्रदान किए जा रहे हैं। वह इंसेंटिव के रूप में प्रोडक्शन लिंक्ड सेंसिटिव सब्सिडीज दिए जा रहे हैं। और इस बार नियमों में छूट देते हुए एम एस एम ईज को जो है उसकी डेफिनेशंस को भी चेंज किया गया है। साथ ही सेज और में भी इनको छूट प्रदान की गई है। इसके साथ ही वे फॉरवर्ड के रूप में आप लिखते हुए इसको आगे बढ़ाते हुए इसका अंत कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय अर्थव्यवस्था में डिजिटलीकरण की स्थिति क्या है? इस संबंध में आने वाली समस्याओं का परीक्षण कीजिए और सुधार के लिए सुझाव दीजिए। तो तीन प्रश्न है इसमें। पहला कि अर्थव्यवस्था में डिजिटलीकरण की अभी स्थिति क्या है, दूसरा इसमें इसको इम्प्लीमेंट करने में समस्याएं क्या आ रही हैं, और तीसरा कि जो समस्याएं आ रही हैं उनको सुधार करने के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए। तो पहले भाग का आंसर जो है पूरी तरीके से फैक्ट बेस्ड होगा। आपके पास जितना भी अधिक डेटा होगा इसमें आप डालें। एग्जाम्पल के तौर पर अभी जो है ट्रांजैक्शंस जो हो रहे हैं डिजिटल पेमेंट, उनका आंकड़ा क्या है, बैंकों में जो है लोग कितने ज़्यादा खुद ऑनलाइन बैंकिंग करने लगे हैं अर्थात मोबाइल बैंकिंग से जुड़ चुके हैं, और जी टू बी तथा जी टू सी में जितने भी पॉसिबिलिटीज इकोनॉमिकल हैं उन सारे आंकड़ों को आप इसमें डाल सकते हैं। नेक्स्ट, इसकी समस्याओं के बारे में लिखना है तो समस्याओं में आप इंफ्रास्ट्रक्चर, अवेयरनेस, कैपिटल, टेक्नोलॉजी, ये सारे बातें इसमें आप लिख सकते हैं। और उसके बाद सुधारों में उन्हीं सुधारों को करेंगे जो आप समस्या में लिखेंगे, तो उनके सुधारों के रूप में आप अवेयरनेस, पूंजी आकर्षित करना, बजटीय आवंटन को बढ़ाना, टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन की बात करना, उन सब चीज़ों को आप इसमें सुझाव में लिखते हुए एक इसका अंत कर सकते हैं। नेक्स्ट, कृषि उत्पादों के उत्पादन एवं विपणन में ई तकनीक किसानों की किस तरह मदद करती है। इसमें एक ही प्रश्न है कि ई टेक्नोलॉजी जो आया हुआ है, ई टेक अर्थात ई गवर्नेंस ही मानिए इसे, तो ई गवर्नेंस के माध्यम से किसानों को क्या उत्पाद में और विपणन में मदद मिली है। ये दो भागे, इसके दो भाग हो जाएँगे फिर यहाँ पर। तो सबसे पहले कि उत्पादन में किसान जब खेती कर रहा है, बीजों को बो रहा है, तो उसमें क्या इस किसान अभी टेक्नोलॉजी यूज कर रहा है? तो डेफिनेटली बहुत सारी टेक्नोलॉजी यूज कर रहा है, जिसे स्मार्ट एग्रीकल्चर और प्रिसाइज फार्मिंग के रूप में अभी लोग जानते हैं, और उसमें ड्रोन पद्धति भी शुरू कर दिया गया है। कई लोग अभी ऐसे हैं जो रसायनों का छिड़काव ड्रोन के माध्यम से करते हैं, तो ये सब उत्पादन में वृद्धि किया ही है और ड्रोन के माध्यम से निगरानी भी की जा रही है, तो उत्पादन में इससे वृद्धि हुई है। उसके बाद बायोसेंसर चिप के माध्यम से उत्पादों का निरीक्षण किया जाता है, उनके स्वास्थ्य का पता लगाया जाता है कि क्या उसमें कोई कीड़ा तो नहीं लग रहा है, क्या उसका स्वास्थ्य सही है, क्या उसे पोटासियम, नाइट्रोजन या फास्फोरस की तो आवश्यकता नहीं है, कब उसको जल की आवश्यकता है, उन सब चीज़ों को हम लोग निगरानी कर रहे हैं। तो डेफिनेटली कृषि उत्पाद में जो है ई टेक्नोलॉजी ने मदद की है, और ई टेक्नोलॉजी में गवर्नेंस को भी एक इंफॉर्मेशन के रूप में, इनपुट के रूप में हम लोग मान सकते हैं। साथ ही जो उन्नत बीज हैं वह टेक्नोलॉजी के माध्यम से उत्पादित की जा रहे हैं, तो बेहतर गुणवत्ता के बीज प्राप्त हो रहे हैं, तो उत्पादन सिस्टम में लग जाएगा। दूसरा है विपणन। तो विपणन में भी सारी जो ई गवर्नेंस का पहले यूज किया जाता है, खासतौर से ई नाम आप मंडी सुने होंगे कि किसान जो है पहले ही यहाँ से भाव पता कर लेता है और उसके बाद उसके माध्यम से बेच देता है। उसके बाद आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के बारे में भी जानते होंगे कि कई किसान जो है किसी कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हिमालय राज्यों में मैकडोनल्ड कंपनी वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करवाती है। साथ ही जितने भी मंडी हैं उनके सारे खबरों को किसानों तक इसी ई गवर्नेंस, ई टेक के माध्यम से पहुँचता है और उसे विपणन करने में फिर सुविधा होती है। इसके साथ ही आप इसकी समस्याओं को लिखते हुए एक वे फॉरवर्ड के रूप में इसके समाधान को लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, भारत में भूमि सुधार के उद्देश्यों एवं उपायों को बताइए। आर्थिक मापदंडों के अंतर्गत भूमि जोत पर भूमि सीमा नीति को कैसे प्रभावी सुधार माना जा सकता है? तो इसमें दो क्वेश्चन हैं। पहला कि उद्देश्य और मेजर्स जो लिए गए उपायों को पहले भाग में लिखना है, और दूसरा जो हदबंदी कानून आया था उसकी प्रभाविता के बारे में लिखना है। तो इनके दो भाग हो जाएंगे। तो पहले भाग में हम लोग उद्देश्यों को लिखेंगे कि कैसे इसमें भूमि का वितरण भूमिहीनों को दिया जाना था, ज़मींदारों का उन्मूलन किया जाना था और भूमि का हदबंदी चकबंदी करना था, भूमि सुधार में उत्पादकता बढ़ानी थी। इन सब बातों को हम लोग एक सिरे से सारे बातों को इसमें लिख देंगे। बाकी दूसरा जो बात है कि हदबंदी ने क्या भूमि सुधार नीति में प्रभावी भूमिका निभाई, तो इसमें यहाँ पर बात यह है कि यह नाइनटीन फिफ्टीज़ के बाद ऐसे सुधार हुए थे और आज हमें देखना है कि क्या वो सच में सुधार प्रभावी रूप में हो चुके थे। तो सबसे पहले इसमें पॉजिटिव इम्पैक्ट के रूप में यह बताना है कि हरियाणा, पंजाब जैसे राज्यों में हद हदबंदी कानून जब लागू हुआ तो भूमि का एकत्रीकरण हुआ और इससे उत्पादकता बढ़ी, क्योंकि जनरली अगर छोटे-छोटे भूखंड होंगे तो इनके बीच मेड़ बहुत सारे आ जाते थे और इससे भूमि बर्बाद हो जाती थी। और छोटे-छोटे जब भूमि के टुकड़े होते हैं तो उनमें बहुत ही व्यावसायिक फसल उगाना बेहतर नहीं हो पाता है। वहाँ पर ट्रैक्टर से खेती करवाना और ए, कोई व्यावसायिक फसल उत्पादन करना लाभदायक लाभदायक नहीं रह जाता। तो ऐसे में हदबंदी कानून एक बेहतर उपाय के रूप में सामने आया और यही कारण है कि हरित क्रांति पंजाब, हरियाणा जैसे राज्यों में सफल हो पाया, जिसके महत्वपूर्ण कारण नहीं था कि वहाँ पर हदबंदी कानून लागू हुआ था, जबकि अन्य राज्यों में हदबंदी कानून उस हद तक लागू नहीं हो पाया। अभी भी बहुत सारे राज्यों में छोटे-छोटे भूखंड पड़े हुए हैं और यही कारण है कि हरियाणा और पंजाब इससे बहुत ही अधिक लाभान्वित हुए। तो इसमें दोनों बातों बातों को लिखना है कि हदबंदी हदबंदी कानून जो है एक प्रभावी रूप में इसके लाभों को बताना है और यह भी बताना है कि ये सभी राज्यों में लागू नहीं हो पाया था और इसके एक नेगेटिव इम्पैक्ट को भी दिखाना होगा कि हदबंदी कानून में यह भी है कि जो भूमि है कुछ सीमित किसानों के हाथों में आ जाता है, क्योंकि इसका जो लिमिट है कई जगह तक दस हेक्टेयर भूमि तक है, जबकि भारत में सत्तर से अस्सी परसेंट ऐसे भूमि जो थार हैं या किसान हैं जो सीमांत किसान हैं। तो कुल मिला के जो अधिकांश भूमि जो है हदबंद हदबंदी कानून लागू करने के बावजूद जो है कुछ सीमित लोगों को जो हाथों में ही यह भूमि आ चुकी थी। यह बात सुनने में थोड़ा विरोधाभास लगती है, क्योंकि अगर मान लेते हदबंदी कानून ना लागू होता तो ये जो भूखंड थे तो और भी बहुत कम लोगों के हाथों में यह ज़मीन चली जाती, लेकिन इसके बावजूद जब इसको लीगलाइज्ड कर दिया गया कि हदबंदी कानून इतना तक रख सकते हैं, तब भी इसमें एक नेगेटिव इम्पैक्ट के रूप में या तो सामने आ ही गया है। तो इसको हम लोग थोड़ा लिखेंगे। और उसके बाद भूमि सुधार जो है अभी भी पूर्ण नहीं हो पाई है, तो इसमें क्या और सुधार किए जा सकते हैं उसको वे फॉरवर्ड में लिखते हुए आप निष्कर्ष लिख सकते हैं। नेक्स्ट है कृत्रिम बुद्धि अर्थात एआई की अवधारणा का परिचय दीजिए। एआई क्लिनिकल निदान में कैसे मदद करती है।
क्या आप स्वास्थ्य क्षेत्र में एआई के उपयोग में व्यक्ति की निजता का कोई खतरा महसूस करते हैं? इसमें तीन प्रश्न हैं। सबसे पहला कि आपको एआई को डिफाइन करना होगा, उसके कंसेप्ट को समझाना होगा कि यह एक ऐसी बुद्धि है जो मानव बुद्धि के तरह ही मेधावी है, तो आप इसमें औपचारिक परिभाषा ही लिखें। और उसके बाद इसके दूसरे भाग में यह बताएँ कि क्या यह इसमें डायग्नोस किया जा सकता है। तो डेफिनेटली एआई इतना एडवांस हो चुकी है कि वह डायग्नोस कर सकती है और वेस्टर्न कंट्रीज में बहुत सारे ऐसे प्रयोग किए भी गए हैं, तो उन सारे कुछ एग्जांपल्स को आप वहाँ पर डालते हुए और उसके नेक्स्ट पर जो प्राइवेसी का खतरा है, तो यह एक बहुत बड़ी खतरा है, क्योंकि एआई जो है उनका मेमोरी तो अनलिमिटेड होता है और वह जो है मानव के सारी कमजोरियों को समझने लगेगी। तो ऐसे बहुत सारे खतरे उत्पन्न हो सकते हैं कि आखिरकार जब एआई इंसानों से अच्छा सोच सकती है, तेज़ सोच सकती है, उससे अधिक मेमोरी है उनके पास, तो इंसानों के नीचे दब के वे क्यों काम करेंगे? तो यह खतरा सिर्फ निजता तक सीमित नहीं होगी। एआई सारे इंसानों की निजी बातों को तो अपने अंदर संग्रहण करेगी ही, और ऐसा भी हो सकता है कि एआई से अगर छेड़छाड़ किया जाए तो प्राइवेसी लीक भी हो जाए। लेकिन इसके साथ ही इसके नेगेटिव के साथ पॉजिटिव इम्पैक्ट को भी लिखना होगा कि एआई जो है अगर हम लोग उसको कंट्रोल्ड वे में इस्तेमाल करें तो व्यक्ति की निजता को और बेहतर तरीके से संरक्षित रखा जा सकता है, क्योंकि एआई जो है सभी भावनाओं से परे होगा और इसीलिए किसी से भी रा, राग और द्वेष के आधार पर कार्य नहीं करेगा या प्रोग्रामिंग पर कार्य करेगा। इसमें भले ही सीखने समझने की क्षमता है, लेकिन इसके बावजूद अगर लिमिटेड रूप में और कंट्रोल्ड वे में इसको यह मौका दिया जाए तो यह निजता को संरक्षित भी कर सकता है। और उसके बाद एआई को खतरा और अवसर के रूप में दर्शाते हुए आप निष्कर्ष लिख सकते हैं, जो कि एक बैलेंस्ड अप्रोच होगा। नेक्स्ट है, उन विभिन्न तरीकों पर चर्चा कीजिए जिनसे सूक्ष्म जीवी इस समय हो रही ईंधन की कमी से पार पाने में मदद कर सकता है। अभी रिसेंट में कई ऐसे माइक्रोब्स आ चुके हैं जिनसे बायो इथेनॉल बनाया जा रहा है और इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जा रहा है। तो तो सूक्ष्म जीवी का सूक्ष्म जीवी का उपयोग अब ईंधन प्राप्त करने के लिए हम लोग कितने तरीके से उनसे ईंधन प्राप्त कर सकते हैं, प्रश्न यह है। तो उन प्रश्नों में पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिफिकेशन होगा। पहला तो बायो इथेनॉल प्राप्त कर सकते हैं और इसकी फ्रीक्वेंसी भी बहुत अधिक होगी, क्योंकि जो माइक्रो माइक्रोबल्स होते हैं वह बहुत कम समय में दोगुना तिगुना हो जाते हैं, हर एक मिनट में दोगुना होने की क्षमता रखते हैं, इसीलिए इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत अधिक है और ईंधन के रूप में बहुत ही आसानी से इसको तैयार किया जा सकता है। नेक्स्ट एक माइक्रो माइक्रोबियल सेल के बारे में बहुत सारी न्यूज आए हुए थे।
जिसमें इसे एक डायोड के रूप में यूज करें, एनोड और कैथोड के रूप में जो रे किरण होते हैं। नेक्स्ट इसे कैटलिस्ट के रूप में भी यूज कर सकते हैं। कई ऐसे रिएक्शन में कई सारे जो माइक्रोबल्स हैं, माइक्रोबियल्स हैं, वे इस तरह के कैटलिस्ट के रूप में भी कार्य करते हैं। तो इसी तरह से जितने भी सारे वेज हैं सब सबको बस समराइज्ड वे में लिखना है, क्योंकि आप पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिफाइंग क्वेश्चन है तो अधिकतम मार्क्स इसमें ग्रोस किए जा सकते हैं। नेक्स्ट है, बांधों की विफलता हमेशा प्रलयकारी होती है, विशेष रूप से नीचे की ओर, जिसके परिणाम स्वरूप जीवन और संपत्ति की भारी नुकसान होता है। बांधों की विफलता के विभिन्न कारणों का विश्लेषण कीजिए। बड़े बांधों की विफलताओं के दो उदाहरण दीजिए। इस प्रश्न में बस स्टेटमेंट लिखा हुआ और क्वेश्चंस जो है ना के बराबर है। इसमें सिर्फ पूछा गया है कि बांधों के विफलता होने के कारणों को बताना और वो भी विश्लेषण के साथ, और दो उदाहरण भी दे देने हैं। तो हम लोगों ने अभी जो लास्ट में लीबिया अभी देखा है, लगभग दस हज़ार लोग डैम टूटने से मर चुके हैं और यह बहुत ही बड़ी जनसंख्या भी है। तो भारत में भी ऐसी घटनाएँ हो चुकी हैं। ऐसे में अगर बात की जाए भारत में बड़े आपदाओं की, तो एटीज़ के दशक में एक मच्छू बाँध था जो गुजरात में था। उस समय लगभग इसके टूटने से 2000 लोगों की मृत्यु हो चुकी थी। इसी तरह मध्य प्रदेश में ट्वेंटीज़ के दशक में तिगरा बाँध में भी ऐसा ही कुछ घटना घटी थी। और अभी हाल फिलहाल की बात की जाए तो उत्तराखंड में तपोवन का भी नाम आया था। तो इस तरह की बहुत सारी घटनाएँ होती रहती हैं। आपके पास तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स होंगे, तो इसमें तो सिर्फ दो ही मांगा है और इन दोनों को लिखते वक्त जो है आंकड़ों को थोड़ा दे दें, स्थान दे दें, और इसकी जो कुछ विशेषताएँ हैं उन विशेषताओं को भी थोड़ा एलोबरेट कर दें। अब कारणों की बात की जाए तो कारणों में बहुत सारे कारण यहाँ होते हैं कि इंजीनियरिंग डिज़ाइन जो होता है वह बेहतर नहीं होती है। दूसरा कि इनका जो रखरखाव और मरम्मत होना चाहिए जिस तरह से वह नहीं हो पाता है, यह सबसे बड़ी समस्याओं के रूप में देखा जाता है। और तीसरा कि जो रूल एंड रेगुलेशंस होने चाहिए इसके विनियमन के लिए एक एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए, वह लगभग नहीं बन पाया था। अभी भारत में एक मजबूत बाँध संरक्षण पॉलिसी की मांग की जा रही थी, जो अभी 2018 17-18 में बन के सामने आया। उसके बाद बांधों में कई बार भूकंप भी आते हैं और उसके कारण जो है वह बाँध टूट जाता है। जनरली हिमालय क्षेत्र में जितने भी बाँध बनते हैं वह भूकंप जोन में है, जो कि जोन फोर और फाइव के जो बाँध होते हैं उसमें जनरली देखा जाता है। साथ ही मैन मेड आपदा के रूप में तपोवन वाला आप देख सकते हैं, जिसमें वहाँ पर हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बनाया गया था, जबकि वहाँ पर अवसादी चट्टान अधिक है और वह उस दबाव को झेलने के लिए तैयार नहीं था। अर्थात जिस तरह से पहले यह अनुसंधान कर लेना चाहिए कि क्या यहाँ पर इस लायक है कि या इस प्रोजेक्ट को सह सके। तो उन सब चीज़ों को सही तरीके से जांच परखने के बाद, उसका मुआयना करने के बाद वो कार्य आगे ना बढ़ाना ही उसके अंत का कारण बन जाता है। इसके साथ ही अतिवृष्टि भी तालाबों में अधिक वर्षा भर जाती है और उसके बाद उसको विफल कर देती है। तो उन सब कारणों को लिखते हुए आप थोड़ा इसको एनालाइज भी करेंगे, क्योंकि विश्लेषण अगर आप नहीं करेंगे, सिर्फ है ये सब कारण लिख देंगे तो वो अच्छे मार्क्स आपको नहीं दिलाएंगे। क्वेश्चंस के हर एक बिंदु का बहुत ही महत्व होता है और हर एक भाग को सही से पढ़ते हुए सही तरीके से उत्तर करना बहुत ही आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेल प्रदूषण क्या है? समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र पर इसके प्रभाव क्या हैं? भारत जैसे देश के लिए किस तरह से तेल प्रदूषण विशेष रूप से हानिकारक है? इसके तीन प्रश्न हैं, इसमें तीन भाग हैं। पहला कि प्रदूषण, तेल प्रदूषण क्या है, इकोसिस्टम पर इसका प्रभाव लिखना है और भारत के लिए किस तरह से हानिकारक है। तो सबसे पहले तेल प्रदूषण जो हम लोग जनरली देखते हैं कि एक एग्जांपल के तौर पर ही समझते हैं, समुद्र में कई बार टैंक लीक हो जाते हैं या फिर खनन करते वक्त वहाँ पर लीकेज हो जाता है, जिसके कारण समुद्र के सतह में पूरा तेल जम जाता है और उससे वह एक प्रदूषण के रूप में कार्य करता है, तो उसी को तेल प्रदूषण करते हैं। और इसका इकोसिस्टम पर प्रभाव क्या पड़ता है, एक थिक लेयर जब बन जाता है तो एक ऑक्सीजन का संपर्क समुद्र से टूट जाता है और समुद्र में रहने वाले जितने भी जीव जंतु हैं ऑक्सीजन के अभाव में मरने लगते हैं। उसके बाद वह एक प्रदूषणकारी तत्व के रूप में कार्य करता है और इसीलिए जीवों को पॉल्यूटेड भी करता है। कुछ जीव उन तत्वों को अगर खा लेता है और फिर उसे इंसान भी तो खाएंगे, तो पूरे इकोसिस्टम का जो चेन है वह भी क्षरित होता है। और जल में जो यह तेल प्रदूषण होता है बहुत ही वर्षों लग जाते हैं उसे ख़त्म होने में, क्योंकि यह वाष्पीकृत होकर उड़ाया नहीं जा सकता है। इसको कई तरीक़ों से हटाया तो जा सकता है लेकिन नेचुरल वे में ऐसा नहीं हो पाता है। और ख़ासतौर से इस प्रश्न में जब इकोसिस्टम की बात करें तो कंप्लीट इकोसिस्टम जो कोरल रीफ्स और तटीय इकोसिस्टम है उस पर थोड़ा विशेष एलोबरेशन करके इसका उत्तर लिखें। और भारत के लिए हानि के रूप में इसी इकोसिस्टम के हानि को एक बार जो महत्वपूर्ण बिंदु है यहाँ पर थोड़ा रिपीटेशन करके और उसको हाईलाइटेड करके इसको लिखना होगा यहाँ। उसके साथ ही इसके वे फॉरवर्ड के रूप में कि इसका समाधान क्या किया जाना है चाहिए, उसके आधार पर आप निष्कर्ष लिख के इसको समाप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट है, आतंकवाद प्रभावित क्षेत्रों में जन समुदाय का विश्वास बहाल करने में दिल और दिमाग जीतना एक आवश्यक कदम है। इस संबंध में जम्मू और कश्मीर में संघर्ष समाधान के रूप में भारत द्वारा अपनाए गए उपायों पर चर्चा करें। तो कुल मिला के बस एक ही प्रश्न है, उपायों की चर्चा, वह भी भारत सरकार द्वारा जो उपाय किए गए हैं। तो इसके इस भाग को लिखने से पहले इतना जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है उसको आप थोड़ा क्लेरिफाई कर सकते हैं कि आतंकवाद का जो है जम्मू कश्मीर में किस तरह से प्रभाव है।
आखिरकार वहाँ पर युवाओं ने किस तरह से आर्मी का विरोध किया है और वहाँ पर पत्थरबाज, ग्रॉ, ग्रे, ग्राउंड फोर्स वर्कर के रूप में जो इस बार नए आतंकवादी सरगना निकले हैं, उन सब चीज़ों को थोड़ा उल्लेखित कर सकते हैं। और सरकार द्वारा किए गए प्रयासों में आप इस बात को बताइए कि बहुत सारे सोशल वेलफेयर के स्कीम्स चल रहे हैं, सोशल वेलफेयर के साथ साथ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग जो है आर्मी के साथ और स्थानीय लोगों के द्वारा किया जा रहा है। आर्मी और स्थानीय लोगों के बीच एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का कार्य किया जा रहा है। साथ ही ऑपरेशन सद्भावना की आप चर्चा कर सकते हैं और नीति आयोग द्वारा लिए गए स्टेप्स की चर्चा कर सकते हैं। उसके बाद हाल ही में अपनाए गए कि कश्मीरी पंडितों को पुनर्स्थापित किया जाएगा, तो उन सब चीज़ों को आप थोड़ा लिख सकते हैं और जितने भी बातों को है थोड़ा विस्तार से लिखते हुए आप इसका एक निष्कर्ष दे सकते हैं कि अभी तक बहुत कुछ किया गया है, लेकिन ये सारी चीज़ें और किए जा सकते हैं, इसको बेहतरी से किया जा सकता है। तो आप एक वे फॉरवर्ड के रूप में कुछ सजेशंस देके इसको ख़त्म कर सकते हैं। नेक्स्ट है, सीमा पार से शत्रुओं द्वारा हथियार, गोला बारूद, ड्रग्स आदि मानव रहित वाहनों की मदद से पहुंचाया जाना हमारी सुरक्षा के लिए गंभीर खतरा है। इस खतरे से निपटने के लिए किए जा रहे उपायों पर टिप्पणी करें। इसमें प्रश्न यही पूछा है कि जितने भी यूएवी द्वारा हमारे देश में हथियार, गोला बारूद, ड्रग्स भेजा जा रहे हैं, उससे निपटने के लिए क्या उपाय हैं। तो सबसे पहले आप जो इतना बड़ा स्टेटमेंट लिखा है उसको थोड़ा एलोबरेट कर दीजिए कि भारत में मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में ये सारे केसेस सामने आ रहे हैं कि कई बार देखा गया है नॉर्थ ईस्ट में यूएवी के द्वारा हथियार, ड्रग्स ये सब गिरा दिए जाते हैं और जम्मू कश्मीर में भी सेम घटना ऐसी घटित होती रही है तथा इस बार रिसेंटली राजस्थान में भी ऐसी घटनाएँ काफ़ी देखी गई हैं। तो इसको आप कुछ उदाहरण के माध्यम से दो चार उदाहरण दे दीजिए राज्यों की और उसके बाद आप उपायों में डायरेक्ट आ जाइए। उपायों में आप सबसे पहले भारत ने अपना ड्रोन पॉलिसी लाया है। ड्रोन पॉलिसी के हिसाब से आप बॉर्डर एरिया में किसी भी तरीके से यूएवी नहीं उड़ा सकते हैं। दूसरा, बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट में अभी एक यह रूल लाया गया है कि राज्य सरकार के अंतर्गत जो सीमा अब आती थी, अब कुछ सीमा जो है वह अब केंद्र सरकार उसको मैनेजमेंट करेगी। मान लेते हैं यहाँ एक बॉर्डर है और बॉर्डर से 80 किलोमीटर कई राज्यों में है, कई राज्यों में 50 किलोमीटर, तो जनरली 50 किलोमीटर से लगा हुआ बॉर्डर जो है, बॉर्डर से लगा हुआ 50 किलोमीटर का जो क्षेत्र है वह अब केंद्र सरकार मुआयना करती है और इस तरह के घुसपैठ को और यूएवी पर निगरानी रखती है।
उसके साथ ही फिजिकल निगरानी के साथ स्मार्ट बाढ़ का कंसेप्ट आया है, इसके माध्यम से टेक्नोलॉजी का उपयोग करके हम लोग उसको निगरानी करते हैं। साथ ही कई तरह के सेंसर्स और रडार का उपयोग किया जा रहा है इसको नियंत्रित करने के लिए, और हम लोग राइसेट सीरीज का सैटेलाइट भी उपयोग करते हैं, जो जिसका उपयोग ही बॉर्डर के घुसपैठ को रोकने के लिए किया जाता है। इन सब चीज़ों को आप दिखाइए और इसके बाद इसकी खामियों को भी दिखाइए कि इन सब कर चीज़ों को करने के बावजूद हमसे क्यों चूक हो जा रही है, और फिर एक वे फॉरवर्ड लिखिए कि उन चूकों को ख़त्म करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी प्रकृति में संरचनात्मक है। भारत में बेरोजगारी की गणना के लिए अपनाई गई पद्धति का परीक्षण कीजिए और सुधार का सुझाव दीजिए। तो दो बातें इसमें मुख्य रूप से हैं कि बेरोजगारी गणना में जो पद्धति अपनाई जा रही है उसके बारे में आपको बताना है कि आखिरकार ये पद्धति है क्या, और दूसरा कि इसमें क्या सुधार किए जा सकते हैं, इस पद्धति की जो सुधार करने की आवश्यकता है उसमें क्या सुधार किया जा सकता है। तो सुधार वही किया जाएगा जिस जो खामियां होंगी, तो इसका मतलब है कि इसके बीच में आपको खामियां भी लिखनी होंगी। पहले खामियां लिखेंगे उसके बाद सुधार लिखेंगे। और इसमें एक छोटा स्टेटमेंट में भी है कि भारत में सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चरल अनएम्प्लॉयमेंट है, तो पहले इसको थोड़ा एलोबरेट करेंगे। तो आप शुरुआत बेरोजगारी के डेफिनेशन से कर सकते हो, उसके बाद आप यह दिखाइए कि भारत में जो है स्ट्रक्चरल बेरोजगारी अधिक है, और इसको आप आंकड़ों के साथ सब्सटेंस करना होगा, सब्सिस्टेंस करना होगा कि यह जो है एक सही है। संरचनात्मक बेरोजगारी में होता क्या है कि जनरली कंपनियां जो है स्किल्ड लेबर ढूंढ रही होती है, लेकिन वह व्यक्ति स्किल्ड नहीं है, इसलिए वह उस जॉब को पाने के लायक भी नहीं है। और इसमें एक तरह से कह सकते हैं कि अभी तक इंडियन इकोनॉमी उस तरह से ग्रो नहीं कर पाई है कि सारे बेरोजगारों को एब्जॉर्ब कर ले, तो स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि बेरोजगारी पैदा हो जा रही है। तो उन सब चीज़ों को थोड़ा आप यहाँ पर एलोबरेट करते हुए इस स्टेटमेंट को, इस स्टेटमेंट के तथ्यता को प्रूव करेंगे। उसके बाद जो पद्धति है, पद्धति एन एस एस ओ द्वारा पी एल एफ एस जो पद्धति है उस पद्धति के बारे में आप लिखें। पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो किया जाता है और इसकी खामियों के बारे में फिर लिखे थोड़ा। अब कई खामियां इसमें उभर के सामने आई, जैसे कि कई बार इसके पिछले एन एस एस ओ के पिछले रिपोर्ट के से इसकी तुलना कर दी गई थी और कई बेहतर और जाने माने आलोचकों ने इस बात को कहा कि इस इन दोनों को तुलना करना ठीक नहीं है, ये गलत आंकड़े प्रस्तुत करते हैं। सैंपल साइज का भी मुद्दा है कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो जारी किया जाता है, आंकड़े जारी किए जाते हैं, पूरे देश का या सर्वे नहीं है, कुछ एक सैंपल के माध्यम से किया जाता है। तो उन सब चीज़ों को आप थोड़ा दिखाइए और आप सुधार में वही सुझाव देंगे जो समस्याएं हैं, तो इनके सुझाव, इन्हीं समस्याओं को सुझाव में आप फिर से एक कुछ इनोवेटिव अप्रोच के साथ दिखा दें।
नेक्स्ट प्रश्न है, देखभाल अर्थव्यवस्था और मुद्रीकृत अर्थव्यवस्था के बीच अंतर कीजिए। महिला सशक्तिकरण के द्वारा देखभाल अर्थव्यवस्था को मुद्रीकृत अर्थव्यवस्था में कैसा लाया जा सकता है? तो कुल मिला के आपको केयर इकोनॉमी और मोनेटाइज्ड इकोनॉमी में पहले अंतर बताना है, और दूसरा कि महिला सशक्तिकरण के लिए इसको जो केयर इकोनॉमी है इसको मोनेटाइज्ड इकोनॉमी में कैसे बदला जाए। तो इसमें इन दो प्रश्नों को उत्तर देना है। तो सबसे पहले प्रश्न का उत्तर हम लोग देखते हैं कि केयर इकोनॉमी वह होता है जो भविष्य के लोगों के लिए किया जाता है और इसमें जनरली केयरिंग होती है, जैसे कि एक माँ का बच्चे के प्रति केयरिंग, एक वृद्ध के प्रति केयरिंग, और जनरली ये हेल्थ सेक्टर में भी नर्स जो है केयरिंग करती। तो अभी तक ये केयरिंग इकोनॉमी बहुत ही नेग्लेक्टेड रहा है, पर इसका महत्व तो है। जबकि मोनेटाइज्ड इकोनॉमी वह इकोनॉमी है जिसमें हर एक गुड्स और सर्विसेज मोनेटाइज्ड हो चुके हैं, वह मुद्रीकृत हो चुके हैं, उसका वो सेवाएँ केवल और केवल पेड होने पर ही मिलती है, जबकि केयर में ऐसा नहीं होता। केयर में पेड भी हो सकती है, अनपेड भी हो सकती है। तो वो सारी आप अंतर बताइए कि एक माँ अपने बच्चे को तो जब केयर करेगी तो वह अनपेड होगा, बच्चा अपने माँ को कोई फ़ी नहीं देता है। जबकि एक नर्स जब किसी अस्पताल में एक रोगी को देखेगा तो उस समय वह केयर पेड के रूप में होगा। तो उन सब अंतरों को आप थोड़ा विस्तार से इसमें लिखें। और इसके दूसरे भाग में कि महिला सशक्तिकरण के द्वारा इस केयर इकोनॉमी को मोनेटाइज्ड इकोनॉमी में कन्वर्ट किया जा सकता है, तो इसको लाने के लिए आप बहुत सारे उपाय बता सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अवेयरनेस ला के, दूसरा कि अभी भी महिलाओं को जो केयर इकोनॉमी है उसका जीडीपी में काउंटिंग नहीं होता है, तीसरा कि अगर हम लोग पेट्रियार्कल सोच को ख़त्म करें, सामंती सोच को ख़त्म करें और इस बात को पूरी तरीके से एक्सेप्ट करें कि जो महिलाएँ कार्य करती हैं, जो केयर इकोनॉमी है वह भी एक, एक उत्पादन ही है, और अगर महिलाएँ घर में सेवा दे रही हैं, केयर कर रहे हैं, तो उसको मोनेटाइज करना चाहिए, लोगों को रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो उन सब चीज़ों को थोड़ा एलोबरेट करके आप इसमें लिख दें। नेक्स्ट है, खपत पैटर्न एवं विपणन दशाओं में परिवर्तन के संदर्भ में भारत में फसल प्रारूप अर्थात क्रॉप पैटर्न में हुए परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। तो इसमें जो प्रश्न है, प्रश्न एक ही है कि जो क्रॉप पैटर्न है उसमें परिवर्तन हो रहा है, और वह परिवर्तन दो कारणों से यहाँ पर पूछा गया है कि पहला कंजम्पशन और दूसरा जो है मार्केटिंग कंडीशंस के रूप में। तो इस प्रश्न को दो भागों में बांट सकते हैं आप कि पहला हेडिंग लिखेंगे इसमें कि क्रॉप पैटर्न में परिवर्तन जो है खपत के कारण बदलाव। तो कंजम्पशंस जो है बहुत सारे पैटर्न को बदल देता है। एग्जाम्पल के तौर पर वर्तमान में 2023 को कंदन वर्ष या मोटे अनाजों का वर्ष कहा जा रहा है और अब लोगों को थोड़ा मोटे अनाजों की ओर अग्रसित किया जा रहा है, तो लोग अब मोटे अनाजों की मांग अधिक करेंगे। अब जब अधिक करेंगे तो मार्केट में अभी बहुत अधिक मोटे अनाज तो है नहीं, तो प्राइस बढ़ने लगेगा और प्राइस बढ़ेगा तो किसान इस मांग को पूरा करने के लिए मोटे अनाज बोना शुरू कर देंगे। अभी तक जहाँ पर चावल वे बो रहे थे वहाँ पर अब मोटे अनाज लगाना शुरू कर देंगे। तो इससे होगा क्या कि जो पहले फसल उपजाया जा रहा था, जो क्रॉप वहाँ पर उपजाया जा रहा था, उसका पैटर्न बदल गया। अगर पहले वहाँ चावल लगाया जा रहा था तो वहाँ पर अब मोटा अनाज लगाया जाने लगा। तो यह जो है खपत पैटर्न के रूप में कहा जा सकता है। लेकिन यह जो उदाहरण है सिर्फ और सिर्फ 2023 से शुरुआत हुई है, तो 1950 से लेके अब 2023 तक जो भी महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए खपत पैटर्न के रूप में, आप उन सभी चीज़ों को विस्तार से थोड़ा लिखिए। वहीं दूसरे कारक में जब हम लोग हेडिंग बनाएंगे तो विपणन दशाओं में हम लोग इस बात को दिखाएंगे कि कई बार अगर किसी फसल का मूल्य बढ़ जाता है, मान लिया जाए सरकार अब एमएसपी देने लगी है गेहूं पर, तो लोग जो है गेहूं का अधिक प्राइस मिलने के कारण लोग इस विपणन दशाओं के बेहतर बेहतरी के कारण वह उपजाने लगेंगे। और इसी तरह मान लेते हैं बीटी कॉटन 2000 ईस्वी के आसपास बीटी कॉटन जब आया उसकी मांग बहुत ही अधिक थी, तो बेचना भी आसान था, विदेशों में आसानी से बिक जाता था, तो इसका उत्पादन बहुत तेज़ी से बढ़ा। और ऐसे कई चीज़ें जिसको बेचना आसान होता है, जैसे कि जितने भी आज व्यावसायिक फसल हैं उनकी विपणन दशाएं अच्छी हैं, तो भारत में जितनी भी व्यावसायिक फसल हैं उनके एग्जाम्पल्स आप इसमें सारे को दे सकते हैं। और इसके साथ ही इसकी कुछ सीमाओं को रेखांकित करते हुए कि कैसे ये क्रॉप पैटर्न में नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है, गलत तरीके से कई चीज़ों को परिवर्तित किया जा रहा है, और उसका अंत में समाधान लिखते हुए इस प्रश्न का उत्तर आप दे सकते हैं। अगला है, भारत में कृषि क्षेत्र को प्रदान की जाने वाली प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष सब्सिडी क्या है? डब्ल्यूटीओ द्वारा उठाए गए कृषि सब्सिडी संबंधित मुद्दों की विवेचना कीजिए। इसमें दो प्रश्न हैं। पहला कि कृषि क्षेत्र में जो प्रत्यक्ष सब्सिडी और अप्रत्यक्ष सब्सिडी है क्या, तो दोनों को डिफाइन कर देंगे, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष सब्सिडी को। और डब्ल्यूटीओ में भारत के कृषि सब्सिडी का जितना भी मुद्दा उठा है उस पर हम लोग को एक दूसरा हेडिंग बना के इसमें लिखना होगा। तो इन दोनों प्रश्नों को लिखने के लिए अगर हम लोग सिंपल शब्दों में समझें तो प्रत्यक्ष सब्सिडी वह सब्सिडी है जो किसान के डायरेक्ट अकाउंट में चला जाता है और या मौद्रिक रूप में मिलता है। मौद्रिक रूप में मतलब है कि पैसा के रूप में मिलता है उन्हें। एग्जाम्पल के तौर पर पीएम किसान योजना जिसमें सालाना छः हज़ार रुपये दिया जाता है, तो यह प्रत्यक्ष सब्सिडी है एक तरह से।
किसान इसे आय के रूप में दे रही है। और दूसरा अगर बात किया जाए तो इसमें किसानों को मौद्रिक रूप में कुछ ना दे के वस्तु या किसी और में दे देती है। एग्जाम्पल के तौर पर खाद जो किसान यूज कर रहा है, यूरिया और डीएपी, उसमें जो है सरकार सब्सिडी दे रही है। अगर कोई ट्रैक्टर खरीदता है किसान तो उसमें सब्सिडी दे रही है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। अभी पीएम कुसुम योजना के तहत सोलर पंप दिए जा रहे हैं, उसमें भी सब्सिडी दिया जा रहा है। तो उन सब चीज़ों का आप थोड़ा सा इसमें विस्तार करके लिखें। अब डब्ल्यूटीओ में मुद्दा क्या उठा है, तो मुद्दा यह है कि भारत जो सब्सिडी दे रहा है वह अंबर बॉक्स सब्सिडी में जाता है। तो अंबर बॉक्स सब्सिडी में इस बात को सभी देशों ने डब्ल्यूटीओ में स्वीकार किया था कि यह दस परसेंट से अधिक नहीं होगा और इसे अमान्य भी माना गया है। तो विकासशील देशों के लिए दस परसेंट से अधिक नहीं होगा। तो इन सब अगर हम लोग डब्ल्यूटीओ के नियमों को वायलेट करते हैं तो डेफिनेटली अन्य देश इस पर वहाँ पर डब्ल्यूटीओ में इस मुद्दे को उठाएगा। तो इस मुद्दे को उठाया गया। खासतौर से विकसित देश भारत को इस मामले में हमेशा घिसेटते रहते हैं, जबकि भारत का पक्ष यही है कि हम लोग फूड सिक्योरिटी के लिए ऐसा कर रहे हैं। भारत जो है खाद्यान्न में आत्मनिर्भर होना चाहता है। तो इस मुद्दे को थोड़ा एलोबरेट करके आप लिख दें। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को अपनाना दुनिया भर में तेज़ी से बढ़ रहा है। कार्बन उत्सर्जन को कम करने में इलेक्ट्रॉनिक वाहन कैसे योगदान करते हैं और पारंपरिक दहन इंजन वाहनों की तुलना में क्या प्रमुख लाभ प्रदान करते हैं। तो इसमें कुल मिला के दो प्रश्न हैं। पहला, इलेक्ट्रिक वाहन कार्बन डाइऑक्साइड को कम करने में कैसे योगदान दे रहे हैं, और दूसरा, इस इस इंजन का पारंपरिक दहन इंजन से क्या लाभ है। तो पहले प्रश्न का उत्तर हम लोग देंगे कि जितने भी इलेक्ट्रिकल वाहन हैं उसमें पेट्रोल या डीजल का उपयोग नहीं किया जाता, इसमें इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग किया जाता है। और इलेक्ट्रिसिटी रिन्यूएबल एनर्जी और ऐसे एनर्जी से लाया जा सकता है जो नॉन पॉल्यूटेड हो। तो इस पक्ष को आप थोड़ा बढ़ाएँ कि कई सारे इलेक्ट्रिसिटी हम लोग हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के माध्यम से, न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट के माध्यम से, और चाहे वो सन हो या फिर विंड हो, उन पावर के एनर्जी से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। तो इस बात को थोड़ा इस यहाँ पर लिखें और कहें कि इससे जो है कार्बन उत्सर्जन कम होगा। और इस बात को भी यहाँ पर लिखते हुए ध्यान रखें कि अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रहा है और वह इलेक्ट्रिसिटी मान लेते हैं कोयला से जनरेट हो रहा है, तो हम लोग कहेंगे कि बहुत सारे इलेक्ट्रिक वाहन आ गए हैं, तो इसका मतलब यह नहीं है कि कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कम हो जाएगा। यह ज़रूरी है देखना कि अगर इलेक्ट्रिसिटी बस आ चुका है, इलेक्ट्रिकल बस आ चुका है, तो उसकी बिजली कहाँ से आ रही है, कहाँ, क्या वह नॉन पॉल्यूटेड है, क्या वह कार्बन उत्सर्जन से तो नहीं आया है, इस चीज़ को देखना आवश्यक है। तो उस बातों को, एंगल को थोड़ा दिखाते हुए आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ने में पारंपरिक दहन इंजन की तुलना और लाभ के बारे में बात कर लेंगे। तो इसी से यह जो लाभ है, पहले पक्ष में भी सेम टू सेम बहुत सारी बातें पहले पक्ष में, पहले खंड के उत्तर में आप दे चुके होंगे, तो इसको बस कुछ बातों को कॉपी करके दूसरे पक्ष में एलोबरेट करके फिर लिख देना है। नेक्स्ट है, भारत के तीसरे चंद्रमा मिशन का मुख्य कार्य क्या है जिसे इसके पहले के मिशन में हासिल नहीं किया गया? जिन देशों ने इस कार्य को हासिल कर लिया है उनकी सूची दीजिए। प्रक्षेपित अंतरिक्ष यान की उप प्रणालियों को प्रस्तुत कीजिए। उप प्रणाल प्रणालियों को प्रस्तुत कीजिए। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का आभासी प्रक्षेपण नियंत्रण केंद्र, उस भूमिका भूमिका का वर्णन कीजिए जिसने श्रीहरिकोटा से सफल प्रेक्षण करने में योगदान दिया है। तो इसमें कुल मिला के चार क्वेश्चन है। पहला कि जो चंद्रयान थ्री मिशन है उसका मुख्य क्या कार्य क्या है, पिछले मिशन से या अलग क्यों है, कौन से देश अभी तक चंद्रमा में जा चुके हैं, और आखिरकार श्रीहरिकोटा में से यह जब परीक्षण किया गया तो इसमें इस क्षेत्र का क्या रोल है, और साथ ही इसके उप प्रणालियों को, सब सिस्टम को भी दिखाना है। तो चंद्रयान मिशन का जो मुख्य मुद्दा है उसमें वहाँ पर जो है एटमॉस्फेयर तथा लैंड को ऑब्जर्व करने के लिए ले जाया गया था, और उसमें जो तकनीक है उस तकनीक को आप टू द पॉइंट जो तीन महत्वपूर्ण तकनीकें हैं उनको लिख दें। उसके बाद पिछले जो चंद्रयान वन मिशन है और टू मिशन में जो हासिल नहीं किया गया था, तो यही कि जो पिछले मिशन थे उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का पता तो लगाया गया था, लेकिन वहाँ का सॉइल प्रोफाइल, जो वहाँ का मैग्नेटिक इफेक्ट, एटमॉस्फेरिक कंडीशंस, इन सब चीज़ों के बारे में पता नहीं लगाया गया था, तो उन्हीं के लिए ये कार्य किया गया है। और जो सूचियाँ हैं अमेरिका, रूस तथा चीन जो है, तीन देश ऐसे हैं जो इसमें किया है। तथा सब सिस्टम के बारे में थोड़ा लिखें और श्रीहरिकोटा का रोल लिखें कि आखिरकार वहाँ पर रॉकेट परीक्षण के लिए वही स्थान क्यों बेहतर है। तो ये ये क्वेश्चन जो है काफ़ी लेंदी है, कई जगहों पर टू द पॉइंट लिखने पर ही इसे ढाई सौ शब्दों में कवर किया जा सकता है। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा किए गए राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम पर टिप्पणी कीजिए और रामसार स्थलों में शामिल अंतर्राष्ट्रीय महत्व की भारत की कुछ आर्द्रभूमियों के नाम लिखिए।
इसमें दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न जो है वह सब्जेक्टिव नेचर का है, दूसरा जो भाग है इसमें वह पूरी तरीके से ऑब्जेक्टिव नेचर का है। तो राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम पर जो है टिप्पणी कर देना है कि पहले जो है इसका उपयोगी आर्द्रभूमि को संरक्षित करने के लिए किया गया था और एक जो इकोसिस्टम है वेटलैंड का उसको थोड़ा इम्पोर्टेंस बताना है। साथ में 2017 में किए गए बदलाव, 2013 में जो है लेक से इसको मर्ज कर देना। पहले आर्द्रभूमि और लेक को अलग से कंजर्व किया जाता था, दोनों को अलग-अलग कार्यक्रमों के माध्यम से संरक्षित किया जा रहा था। तो 2011 के बाद और 13 के बाद इसको एक साथ मर्ज कर दिया गया। तो उन सब चीज़ों का आप थोड़ा उस बैकग्राउंड को डिटेल से बता दीजिए। और दूसरा जो पथ पक्ष है तो रामसार साइट में अभी तो भारत में कुल 75 रामसार साइट शामिल हो चुके हैं। तो उन पचहत्तर में आप जितना हो सके आप वो उसका नाम लिख दीजिए और अगर हो सके तो कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों का जो है एक मैप के माध्यम से आप दर्शा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर सुंदरबन है, चाहे रेणुका हो, चाहे केवला देव हो, अस्तामुड़ी हो, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल ने वैश्विक समुद्र स्तर में इक्कीसवीं ईस्वी तक लगभग एक मीटर वृद्धि का पुनर् पूर्वानुमान लगाया है। हिंद महासागर क्षेत्र में भारत और दूसरे देशों में इसका क्या प्रभाव होगा? तो इसमें जो प्रश्न है इसके दो भाग हैं। कुल मिला के जो इसमें कहा गया है कि एक मीटर जब समुद्र स्तर में जल स्तर में वृद्धि होगी तो यह रहा हमारा इंडियन ओशियन। अब इंडियन ओशियन जो है तो इसमें दो तरह के बातें की गई हैं। पहला कि भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, पहला प्रश्न हमारा यह होगा कि एक मीटर जलस्तर जब यहाँ पर बढ़ जाएगा तो भारत पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तथा दूसरा इसमें जो है अन्य इधर अफ्रीकी देश भी हैं और यहाँ पर साउथ ईस्ट कंट्रीज भी हैं, तो उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इसको डिटेल से हम लोग लिखेंगे। तो पहला भाग का हम लोग उत्तर देते हैं। जब भारत में, भारत के तट के करीब एक मीटर जल उठेगा तो यह तट जो है बहुत सारा भाग डूब जाएगा और डूब जाएगा तो भारत में विस्थापन होगी, पहला। दूसरा, जब यह तट डूब जाएगा तो कृषि भूमि तो कम हो जाएगी, इसके कारण खाद्य सुरक्षा जो है वह संकट में आ जाएगी। तीसरा, हमारा जो क्षेत्र है जब इतना भाग डूब जाएगा तो जैव विविधता पर भी खतरा मंडराएगा, क्योंकि बहुत सारा यहाँ पर जो क्षेत्र है वह जैव विविधता से भरा हुआ है। और हम लोग यह भी जानते हैं कि तटीय जो क्षेत्र होते हैं उसमें कई सारे शहर भी बसे हुए हैं, तो वो सारे उजड़ जाएंगे। और जब तटीय क्षेत्रों में सारा जल भर जाएगा तो जल जनित बीमारियाँ भी होंगी, अर्थात महामारी फैलने की भी आशंकाएँ काफ़ी बढ़ जाएँगी। तो उन सब बातों को यहाँ पर लिखिए। साथ ही जो अंडमान निकोबार के द्वीप हैं वह भी हमारे काफ़ी सारे डूब जाएँगे, क्योंकि 1500 से अधिक हमारे द्वीप हैं और बहुत सारे जो हैं ऐसे द्वीप हैं जो 50 सेंटीमीटर 60 सेंटीमीटर ही जल स्तर से ऊपर है। जब एक मीटर ऊपर उठ जाएगा जल तो बहुत सारे आइलैंड हमारे डूब जाएँगे। सेम कंडीशंस जो है इन क्षेत्रों में लगाइए, खासतौर से जो साउथ ईस्ट के देश हैं वहाँ पर कई सारे आइलैंड्स वहाँ पर डूब जाएँगे। तो उन सब चीज़ों को विस्थापन भी देखना पड़ेगा, महामारी का भी सामना करना पड़ेगा, फूड क्राइसिस वहाँ पर होगा। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा विस्तार से लिखें। और इस बार आईपीसीसी के रिपोर्ट जो छठवीं रिपोर्ट है उसमें तो इन सब चीज़ों को काफ़ी विस्तार से बताया गया है, तो इसको आप वहाँ पर ज़रूर लिखें। और आप मैप इसमें बनाएं तो ज़्यादा बेहतर होगा, ज़्यादा क्लियरिटी इसमें आ जाएगी। नेक्स्ट है, भारत द्वारा सामना की जाने वाली आंतरिक सुरक्षा चुनौतियाँ क्या हैं? ऐसे खतरों का मुकाबला करने के लिए नियुक्त केंद्रीय खुफिया और जाँच एजेंसियों की भूमिका क्या है? तो कुल मिला के इसमें दो प्रश्न हैं। पहला यह बताना है कि भारत कौन-कौन से इंटरनल सिक्योरिटीज का खतरा सामना कर रही है, चुनौतियाँ उनके पास आखिरकार कौन-कौन सी है। और दूसरा जो है, जितने भी हमारे सेंट्रल इंटेलिजेंस और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं उनका क्या रोल है इसमें। तो इसमें आंतरिक सुरक्षा की भूमिका से स्टार्ट कर सकते हैं इसकी डेफिनेशन से। उसके बाद चुनौतियों में आप लिख सकते हैं कि हमारे इंटरनल सिक्योरिटी में कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं। तो कई सारे चुनौतियाँ हमारे हैं। आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों का मतलब होता है कि देश के अंदर की चुनौतियाँ जो कि हमारे एग्जिस्टेंस के लिए खतरा है, हमारे देश के एग्जिस्टेंस के लिए, सॉवरेनिटी के लिए खतरा है, संप्रभुता के लिए खतरा है। अब इसमें बहुत सारी चुनौतियाँ जो है आप बताइए कि जो नक्सलिज्म है, नक्सलवाद है, वह एक खतरा है। हमारे अलगाववादी आंदोलन बहुत सारे राज्यों में चलते रहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर पंजाब में जो खालिस्तान की मांग है, आतंकवाद प्रेरित आंतरिक चुनौतियाँ जो उत्पन्न हो रही हैं, खासतौर से जम्मू कश्मीर का जो मुद्दा है आप उसे रेखांकित करें। मणिपुर में एथिकल एथनिक वायलेंस इस बार शुरू हो गया तो वह भी एक आंतरिक चुनौती को वहाँ पर दे ही रहा है। साथ ही हमारे यहाँ कई तरह के ड्रग्स ड्रग डीलर भी ऐसा सामने आ जाते हैं जो कि मुख्यतः गोल्डन ट्रायंगल और यहाँ पर क्रेसेंट के बीच जो व्यापार होता है वह भारत से होके ही गुजरता है। तो इसके कारण भी भारत में इंटरनल सिक्योरिटी का खतरा लगातार बना रहता है। और यह आंतरिक सुरक्षा इसलिए पैदा करता है क्योंकि यह ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के रूप में बढ़ता जा रहा है।
तो इन सब चुनौतियों को पहले भाग में आप लिखें और थोड़ा विस्तार से लिखें। इसके दूसरे भाग की बात करते हैं, सेंट्रल एजेंसीज और जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं उनकी क्या रोल है। तो अगर हमारे पास बहुत अच्छा इंटेलिजेंस नहीं होगा तो हम उनको विफल नहीं कर पाएंगे और भारत के सुरक्षा भी नहीं कर पाएंगे। तो भारत की सुरक्षा के लिए आवश्यक है कि हमारे पास बेहतर खुफिया एजेंसीज हों और इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज भी हों। अगर कुछ घटना घटित होती है तो उसको इन्वेस्टिगेट करके किसी निर्णय तक पहुंच सके। तो इसमें बहुत सारी एजेंसीज हैं। अगर बात करें तो आईबी जो है अभी इंटरनल सिक्योरिटी के तत्वों को ही हम लोग इसके द्वारा देखा जा रहा है। इसके साथ ही होम मिनिस्टर का आई डिवीज़न जो है इंटरनल सिक्योरिटी सिक्योरिटी के रूप में कार्य संभाले हुए है। और चूंकि अब आंतरिक सुरक्षा सिर्फ आंतरिक तत्वों से प्रेरित ना हो के बाह्य प्रेरित भी होने लगी, इसलिए रो भी इसमें शामिल हो चुका है। रो रिसर्च एनालिसिस विंग जो है इसमें अब सक्रिय रूप में भागीदारी ले रही है। इसके साथ ही कई अन्य छोटे मोटे और एजेंसियाँ भी हैं जो कार्य करती है, लेकिन पहले मुख्य एजेंसियों के बारे में लिखा और थोड़ा इसको विस्तार करके एलोबरेट करके इसको आप पूरा कर सकते हैं। और साथ में यह भी दिखा सकते हैं कि अंत जो है आप एक वे फॉरवर्ड के रूप में कि आखिरकार और क्या किया जाना चाहिए, उसके साथ इसको समाप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट, भारत में आतंकवाद के वित्त पोषण के प्रमुख स्रोतों और इन स्रोतों की कटौती के लिए किए गए प्रयासों को बताइए। इस आलोक में हाल में नई दिल्ली में नवंबर 2022 में हुई आतंकवाद के लिए धन नहीं संगोष्ठी के लक्ष्यों एवं उद्देश्यों को भी विवेचना कीजिए। तो इसमें कुल तीन प्रश्न हैं। पहला कि भारत में जो आतंकवाद फैल रहा है उसका आखिरकार दे कौन रहा है, कहाँ से आ रहा है, उसका स्रोत क्या है और इसे रोकने के लिए क्या प्रयास किए गए हैं, तथा 2022 में आतंकवाद के लिए धन नहीं वाली संगोष्ठी का लक्ष्य और उद्देश्य है क्या। तो इन तीनों प्रश्नों को तीन खंडों में बांटेंगे। पहला कि आतंकवाद का जो फंडिंग का जो सोर्स है उसके बहुत सारे स्रोत हैं। पहला कि मनी लॉन्ड्रिंग है, दूसरा जनरली बहुत सारे ऐसे कम संस्थान होती है जो चंदा दे देती है। एग्जाम्पल के तौर पर अभी दिल्ली में एक संस्थान पाकिस्तान द्वारा फंडिंग पकड़ा गया है जो टेरर फंडिंग कर रही थी। उसके बाद अभी कई बार यूएबी के माध्यम से हथियार और पैसे जो है गिराए जाते हैं, तो यह भी एक तरीका सामने आ चुका है। अगला है जाली नोट। कई सारे हम लोगों ने ऐसा देखा है कि वे जाली नोट नेपाल के माध्यम से भारत में ले आते हैं और इसके माध्यम से वे अपने आतंकवाद को फिर बढ़ावा देते हैं। तो इन सब चीज़ों को आप पहले भाग में लिखें। दूसरे में किया गया प्रयास, प्रयास में जाली नोटों को ख़त्म करने के लिए विमुद्रीकरण किया गया है तथा नोटों का स्टैंडर्ड भी बढ़ाया गया है ताकि उसकी नकल करना लगभग नामुमकिन हो जाए।
उसके बाद चंदा रोकने के लिए जनरली किया क्या गया है कि इस बार F C R A act 2010 में संशोधन किया गया है तथा इस बात को कह दिया गया है कि विदेशों से लिया जाने वाला जो फंड है वह केवल और केवल S B I bank, S B I branch Delhi में ही जमा किया जा सकता है। इस आधार पर अब होम मिनिस्ट्री काफ़ी कड़ा रुख अपना रही है कि किसी तरह से टेरर फंडिंग ना हो सके। और यूएवी को रोकने के लिए ड्रोन पॉलिसी भी लाया गया है तथा जो बॉर्डर में हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस है बहुत सारे लेटेस्ट गैजेट्स के माध्यम से उसको पकड़ भी रहे हैं तथा निगरानी भी कर रहे हैं। और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौते हो रहे हैं, द्विपक्षीय समझौते हो रहे हैं तथा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है एफ ए टी एफ का मूल उद्देश्य ही है कि टेरर फंडिंग को रोकना। साथ ही भारत इस बात पर भी बहुत ही अधिक जोर देता है कि जितने भी ऐसे कंट्रीज हैं जो टेरर को फैलाते हैं और फंडिंग करते हैं, तो भारत जो है एफ ए टी एफ के लिस्ट के माध्यम से उसको ग्रे लिस्ट, ब्लैक लिस्ट में डालवा डलवाने का भी प्रयास करता है। तो ये सब कुछ स्टेप्स हैं और इसके जो ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें टेरर फंडिंग को रोकना था, कैसे उनके स्रोत क्या होते हैं उनको रिकॉग्नाइज करना, बायलैटरल रिलेशंस रखने, उन सारे उद्देश्यों को जो है ऑब्जेक्टिव माइनर में आप लिख दें। 2022 की जो डिक्लेरेशंस थे उनमें पूरी तरीके से बिंदुवार दिया गया है, तो आप उसे लिख लें। और जो वित्त पोषण का एक नया जो खतरा उभर के सामने आया है वह है क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी। तो क्रिप्टो करेंसी के बारे में थोड़ा इसमें विस्तार कर दें। इसके साथ ही आज हम लोग इस टॉपिक को पूरी तरीके से कवर कर लिया है। अधिकांश टॉपिक को हम लोगों ने शॉर्ट में कवर किया है ताकि बहुत लंबा यह वीडियो ना खींच जाए, और ज़्यादातर कोशिश किया है कि सारे क्वेश्चंस को जो मूल डिमांड है उसकी प्रॉपर फॉर्मेटिंग कर सके और उस प्रश्न को पूरी तरीके से हम लोग समझ सके कि आखिरकार इसकी डिमांड है क्या। कई क्वेश्चंस ऐसे थे जिनमें क्वेश्चंस तो एक ही पूछे गए हैं, लेकिन उसको जो स्टेटमेंट के रूप में दिया गया है उसे कैसे एलोबरेट करना है। कई बार दो प्रश्न पूछे गए हैं लेकिन उन प्रश्नों के बीच भी एक प्रश्न छुपा हुआ है, तो उन सब चीज़ों को हम लोगों ने देखने का प्रयास किया और सभी प्रश्नों को हम लोगों ने जवाब भी दिया। आज यहीं तक, धन्यवाद।